दोस्तों, जब kedarnath की रात का अंधेरा गहराता है तो पर्वतों की चुप्पी में एक रहस्यमय खामोशी छा जाती है। इसी चुप्पी में एक साधारण यात्रा एक खतरनाक मोड़ लेती है। जैसे ही एक छोटी बस अंधेरे जंगलों में प्रवेश करती है तो अचानक बस का टायर पंचर हो जाता है और यात्रियों को एक घातक स्थिति का सामना करना पड़ता है। तो क्या वे महादेव के आशीर्वाद से इस संकट से बाहर निकल पाएंगे या अंधेरे में कहीं खो जाएंगे? एक रहस्यमय घटना और महादेव की दिव्य शक्ति की खोज में ये रात आपके साहस की परीक्षा लेने वाली है। दोस्तों, ये घटना घटित हुई अर्जुन नाम के एक व्यक्ति के साथ, जो हमेशा से शिव भक्त था। हर सोमवार वो सुबह जल्दी उठकर भगवान शिव का अभिषेक करता और महादेव से kedarnath धाम की यात्रा का आशीर्वाद मांगता। उसके माता-पिता kedarnath की यात्रा कर चुके थे और उनकी बताई कहानियों ने अर्जुन के मन में भी वहां जाने की गहरी इच्छा भर दी थी। उसे लगता था कि महादेव के साक्षात दर्शन करने के बाद उसका जीवन पूर्ण हो जाएगा, लेकिन काम और परिवार की जिम्मेदारियों के चलते वो अपनी इस इच्छा को हमेशा आगे बढ़ा देता। अर्जुन एक निजी कंपनी में नौकरी करता था और उसके काम के बोझ के चलते उसे कभी लंबी छुट्टी नहीं मिल पाती थी। लेकिन इस बार उसकी स्थिति कुछ अलग थी। उसे एक महीने की छुट्टी मिल गई और उसने तय किया कि अब वो किसी भी हाल में kedarnath की यात्रा करेगा। उसने अपने कुछ दोस्तों को इस यात्रा में साथ चलने के लिए पूछा। वे सभी एकमत होकर तैयार हो गए। यात्रा में कुल छह लोग थे: अर्जुन, संजीव, रोहित, निखिल, विनीता और पूनम। अर्जुन ने एक ट्रैवलर बुक कर ली जिसमें सभी आराम से बैठ सकते थे। उनका उत्साह चरम पर था। सभी ने अपने अपने परिवारों से आशीर्वाद लिया और यात्रा की रात महादेव का स्मरण करते हुए निकल पड़े। उनकी यात्रा दिल्ली से kedarnath तक की थी और रास्ते में वे हरिद्वार में रुकने का भी प्लान बना रहे थे। जब वे यात्रा पर निकले तो रात का अंधेरा फैल चुका था। सभी ने गाड़ी में बैठते ही भक्ति गीत गाना शुरू कर दिया। महादेव के जयकारे लगाते हुए उनका उत्साह और बढ़ रहा था। भक्ति और उल्लास के माहौल में गाड़ी के पहिए तेजी से घूम रहे थे और वे हरिद्वार की ओर बढ़ते जा रहे थे। तीसरे दिन की सुबह वे सभी हरिद्वार पहुंच गए थे। गंगा घाट पर स्नान कर उन्होंने महादेव से आशीर्वाद लिया और अपनी यात्रा को जारी रखने का संकल्प किया। हरिद्वार से आगे का रास्ता पहाड़ी था और ये उनकी यात्रा का सबसे कठिन यानी कि मुश्किल हिस्सा था। उनके चालक ने उन्हें आगाह किया था कि पहाड़ों में गाड़ी चलाना बेहद चुनौतीपूर्ण हो सकता है और कभी-कभी रास्ते बंद भी हो सकते हैं। जैसे-जैसे वे आगे बढ़ते गए, रास्ता संकरा होता गया। पहाड़ों की चढ़ाई शुरू हो चुकी थी और अब सभी को गाड़ी की गति धीमी लगने लगी थी। रास्ते में नदियों के सुंदर दृश्य थे, लेकिन साथ ही घुमावदार मोड़ों पर गहरी खाइयां भी थी। इस दौरान अर्जुन का मन कुछ विचलित होने लगा था।
उसे लग रहा था कि शायद कुछ अनहोनी हो सकती है, लेकिन उसने महादेव का ध्यान करते हुए अपनी चिंता को मन से निकाल दिया। दिन बीतने के साथ उनकी गाड़ी एक घने जंगल के रास्ते पर पहुंची। ये रास्ता बेहद सुनसान था और दूर दूर तक कोई गाड़ी या व्यक्ति नजर नहीं आ रहा था। सभी थोड़े चिंतित होने लगे, लेकिन अर्जुन ने हिम्मत से कहा, महादेव हमारे साथ हैं, हमें डरने की जरूरत नहीं है। उनके इस आश्वासन से सबका मन थोड़ा शांत हुआ। शाम ढल चुकी थी और अंधेरा बढ़ने लगा था। तभी अचानक गाड़ी का इंजन एक जोरदार आवाज के साथ बंद हो गया। चालक ने गाड़ी रोक दी और नीचे उतरकर इंजन की जांच करने लगा। उसे जल्द ही पता चला कि गाड़ी का इंजन ओवरहीट हो गया है और इसे ठंडा करने के लिए कुछ समय लगेगा। साथ ही गाड़ी का टायर भी पंचर हो चुका है। सभी यात्री गाड़ी से बाहर आ गए और रात के अंधेरे में घने जंगल की ठंडी हवा महसूस करने लगे। अर्जुन और उसके दोस्तों ने आसपास कोई सहायता ढूंढने की कोशिश की, लेकिन दूर दूर तक कोई नजर नहीं आया। तभी अचानक एक बुजुर्ग व्यक्ति साधारण कपड़ों में लाठी के सहारे उनकी ओर आता दिखा। वो व्यक्ति धीमी गति से चल रहा था और उसके चेहरे पर एक अद्भुत शांति थी। अर्जुन ने उसे देखते ही सोचा कि शायद वो कोई स्थानीय व्यक्ति होगा जो उनकी मदद कर सकता है। बुजुर्ग व्यक्ति ने पास आकर उनसे कहा, बेटा, कोई परेशानी है क्या? तुम लोग बहुत परेशान लग रहे हो। अर्जुन ने उसे गाड़ी की समस्या बताई और वो व्यक्ति मुस्कुराते हुए बोला, चिंता मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, बस थोड़ी देर रुक जाओ। उसने अर्जुन और उसके दोस्तों को गाड़ी में बैठने को कहा और फिर खुद गाड़ी के इंजन के पास जाकर कुछ मंत्र बोलने लगा। अर्जुन और उसके दोस्त इस दृश्य को अविश्वास की नज़र से देख रहे थे। उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि ये बुजुर्ग व्यक्ति किस प्रकार उनकी गाड़ी को ठीक कर पाएगा। लेकिन कुछ ही देर में गाड़ी का इंजन फिर से चालू हो गया और बस का टायर भी ठीक हो गया। सब लोग हैरान रह गए, ये तो किसी चमत्कार से कम नहीं था। अर्जुन ने बुजुर्ग व्यक्ति से कहा, आपने हमारी इतनी मदद की, हम आपका आभार कैसे व्यक्त करें? बुजुर्ग व्यक्ति ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तो बस एक सेवक हूँ। तुम लोग kedarnath धाम जाओ और महादेव के दर्शन करो, तुम्हारी यात्रा अब बिना किसी समस्या के पूरी होगी। इतना कहकर वो व्यक्ति वहां से चला गया। अर्जुन ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो अचानक से गायब हो गया। सभी दोस्त इस घटना को देखकर दंग रह गए। उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये कैसे संभव हुआ। अर्जुन को अब यकीन हो गया था कि वो बुजुर्ग व्यक्ति कोई साधारण इंसान नहीं था, बल्कि स्वयं महादेव उनकी मदद के लिए प्रकट हुए थे। दोस्तों, इसके बाद उनकी गाड़ी बिना किसी परेशानी के kedarnath धाम पहुंच गई। जैसे ही वे वहां पहुंचे, पर्वत की ऊंचाइयों के बीच स्थित उस पवित्र मंदिर का दृश्य देखकर उनके मन में अद्भुत उल्लास छा गया। वहां पहुंचते ही सभी ने मंदिर के दर्शन किए और महादेव का आशीर्वाद लिया। अर्जुन और उसके मित्रों ने पूरी श्रद्धा और समर्पण के साथ पूजा की, मंत्रोच्चारण की और आरती की और महादेव को अपनी यात्रा का साक्षी माना। उन्होंने मंदिर परिसर में बैठकर महादेव के दिव्य स्वरूप की महिमा का गुणगान किया और हर तरफ महादेव की भव्यता और शक्ति का अनुभव किया। हर कोई अपने दिल में गहरी श्रद्धा और विश्वास लेकर kedarnath के पवित्र वातावरण में खुद को खोता चला गया।
मानो भगवान शिव की उपस्थिति उनके आसपास एक अदृश्य सुरक्षा कवच की तरह लहराते हुए उनकी यात्रा को और भी अधिक पुण्यशाली बना रही हो। इसके बाद अर्जुन और उसके मित्रों ने दिन का अंत एक विशेष कार्यक्रम के साथ किया। वे सभी मंदिर के पुजारियों से मिले, जिन्होंने उन्हें kedarnath की प्राचीन परंपराओं और रहस्यमय कथाओं के बारे में जानकारी दी। पुजारी ने बताया कि ये स्थान न केवल एक धार्मिक तीर्थ स्थल है, बल्कि यहाँ पर कई रहस्यमय घटनाएं भी घटित होती रहती हैं, जो महादेव की शक्तियों का प्रतीक है। अर्जुन और उसके मित्रों ने इन कथाओं को ध्यानपूर्वक सुना और उनके मन में एक नई श्रद्धा और आदर का भाव जागा। रात के समय जब पूरा क्षेत्र ठंड और शांति में डूबा हुआ था, तो उन्होंने सोचा कि अब तक की यात्रा का अनुभव वास्तव में अनमोल रहा है। रात की गहरी चुप्पी में जब आसमान में तारे झिलमिला रहे थे और हिमालय की वादियों में एक ठंडी हवा बह रही थी, अर्जुन ने महसूस किया कि महादेव के इस दिव्य धाम में एक अद्वितीय शक्ति का आभास हो रहा है। मानो भगवान शिव की उपस्थिति हर कोने में बसी हो और उनका आशीर्वाद हर पल उन पर कृपा बना रहा हो। वे सब अपने अपने कमरों में लौटे, लेकिन नींद की बजाय उनके मन में महादेव की उपस्थिति और उनकी यात्रा के अनुभव गूंज रहे थे। उन्होंने तय किया कि अगले दिन वे इस स्थान पर और अधिक समय बिताएंगे और महादेव के और भी रहस्यों और चमत्कारों की खोज करेंगे। kedarnath की इस पवित्र यात्रा के प्रत्येक पल ने अर्जुन और उसके दोस्तों के दिल को छू लिया था और उन्होंने ये महसूस किया कि ये यात्रा उनके जीवन का एक महत्वपूर्ण अध्ययन बन चुकी है। इस घटना ने अर्जुन और उसके दोस्तों को महादेव की कृपा में अटूट विश्वास दिला दिया। उन्हें अब यकीन हो गया था कि जब भी भक्त सच्चे मन से महादेव का स्मरण करता है तो महादेव उसकी हर समस्या का समाधान कर देते हैं। उनके लिए ये यात्रा जीवन का सबसे अद्भुत अनुभव बन गई थी और वे हमेशा इसे याद रखेंगे। आपका इस घटना के बारे में दोस्तों क्या कहना है? अपने विचार, अपनी राय कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताना। इसी के साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि तमाम नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलेंगे जल्द ही, धन्यवाद। हर हर महादेव।